हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आ, दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Resource Planning. सो ये हमारा टॉपिक है Resource Planning. दोस्तों आ, हमें Resource Planning की ज़रूरत ही क्यों पड़ी, या Resource Planning का क्या इंपॉर्टेंस है, इस पर एक ना क्वेश्चन भी बनता है। अभी Resource Planning की ज़रूरत क्यों पड़ी उसको हम आ, बाद में समझते हैं। पहले देखते हैं इस पर क्वेश्चंस क्या आते हैं हमारे स्कूल के एग्जाम में या बोर्ड के एग्जाम में, क्या क्वेश्चंस बनते हैं इस पर। इस पर क्वेश्चन बनेगा सबसे पहले, what is the need of Resource Planning और what is the importance of Resource Planning. दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं, ये जो क्वेश्चन बनेगा आ, ये <clears throat> ये तीन या पाँच नंबर का हो सकता है, पाँच का तो नहीं होगा बट तीन या दो नंबर का होगा, डिपेंडिंग ऑन that आप आ, आंसर को लेन देन या शॉर्टन कर सकते हैं। तीन या दो नंबर का हो सकता है, राइट। तो देखिए रिसोर्सेज हमारे लिए वैल्यूएबल तो हैं ही हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, सस्टेन्ड क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए, राइट। तो आइए देखते हैं कि Resource Planning का सबसे अच्छा तरीका क्या है या हम रिसोर्सेज को कैसे प्लान कर सकते हैं। देखिए, planning is the widely accepted strategy for judicious use of resources. Basically अगर हम चाहते हैं कि हमारे रिसोर्सेज का मिसयूज ना हो, हमारे रिसोर्सेज डिग्रेड ना हो, उनकी क्वालिटी एंड क्वांटिटी कम ना हो, खराब ना हो, डिग्रेड ना हो बेसिकली, तो उसके लिए हमें Resource Planning करनी ही होगी। क्योंकि जैसा हम लोगों ने पिछले वीडियो में पढ़ा कि हम ह्यूमंस ने रिसोर्सेज को इनडिस्क्रिमिनेटली यूज किया तो उसका क्या नतीजा निकला, याद आ रहा है आप लोगों को? इनडिस्क्रिमिनेटली जो रिसोर्सेज यूज हुए उसकी वजह से क्या हुआ, three major problems have been caused. कौन से थ्री मेजर प्रॉब्लम्स, एक बार क्विकली रिकैप करते हैं। पहला क्या हुआ, डिप्लीशन ऑफ रिसोर्सेज। दूसरा क्या हुआ, accumulation of resources in few hands. तीसरा क्या हुआ, ग्लोबल इकोलॉजिकल क्राइसिस। और उसके बाद ही आप लोगों को पता है कि रियो डी जेनेरियो आया, सस्टेन डेवलपमेंट आया, सस्टेन डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट आया, अर्थ समिट, ये सब हुआ, राइट। तो वर्ल्ड वाइड लोगों ने एंड वर्ल्ड वाइड गवर्नमेंट्स ने रियलाइज़ किया कि भाई Resource Planning बहुत ज़रूरी है। आज ये Resource Planning हम इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ेंगे, राइट।
तो हम देखते हैं अगर हम रिसोर्सेज को जुडिशियसली यूज करना चाह रहे हैं, यानी उनको हम डिप्लीट होने से, यानी खराब होने से, डिग्रेड होने से बचाना चाह रहे हैं, तो हमें प्लानिंग तो करनी ही होगी, राइट। आइए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में Resource Planning और इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ रिसोर्सेज का अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है। कुछ रीजन्स ऐसे हैं जो in terms of resources, mineral resources self sufficient हैं। कुछ तो ऐसे रीजन्स हैं, कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे रिसोर्सेज बहुत ही कम है, बिल्कुल भी नहीं है। आइए देखते हैं इसको। So it has importance in a country like India which has enormous diversity in the availability of resources. तो हम लोग इसका मतलब ऑलरेडी समझ चुके हैं, enormous diversity in the availability of resources का मतलब बेसिकली अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है रिसोर्सेज का। कहीं पे बहुत ज़्यादा सफिशिएंट क्वांटिटी में है, कहीं पे बिल्कुल भी नहीं है। आगे देखते हैं। दीज आर, या वही बात है, there are the regions which are rich in certain types of resources, certain types of resources. हमारी कंट्री में कुछ ऐसे रीजन्स या कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पे एक पर्टिकुलर काइंड ऑफ रिसोर्स तो बहुत ज़्यादा है, प्लेंटी अवेलेबल है, but other type of resources बहुत कम है। इसमें फेमस एग्जाम्पल आता है, आप लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा होगा, राजस्थान का। राजस्थान में विंड और सोलर एनर्जी याद आ रहा है आप लोगों को? हम लोगों ने किस टॉपिक में पढ़ा था ये? हम्म, हम लोगों ने पोटेंशियल में पढ़ा था, पोटेंशियल रिसोर्सेज जब हम लोग डिस्कस कर रहे थे विंड और सोलर एनर्जी को हम लोगों ने डिस्कस किया था, राइट। तो आइए देखते हैं। तो rich in certain types of resources but are deficient in some other resources, right. अगर राजस्थान में सोलर और विंड एनर्जी प्लेंटी अवेलेबल है तो दूसरी तरफ क्या है, वाटर रिसोर्सेज की भारी कमी है। I am not talking about cities, I am talking about Bharat एक गांवों का देश है, India is a country of villages, major population villages में रहती है। I am talking about Rajasthan के रूरल एरियाज की ही। वहां आज भी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में भी वाटर फेच करने के लिए लोगों को कई किलोमीटर चलना पड़ता है। हालांकि काम जो कंसर्न गवर्नमेंट्स हैं वो काम कर रही हैं, बट ये रियलिटी है। If you compare with other parts of you know India, जो वहाँ पे जो बेहतर वाटर सप्लाई है उससे अगर कंपेयर करिए तो राजस्थान में वो काफ़ी दिक्कतें हैं। आइए अगला देखते हैं। There are some some regions which can be considered self sufficient in terms of the availability of the resources.
ये स्टेट्स या रीजन सेल्फ सफिशिएंट हैं। सेल्फ सफिशिएंट मैं बोलूँगा कि उनके पास कुछ, जैसे आपका कौन सा स्टेट हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, झारखंड हो गया, उड़ीसा हो गया, उनके पास इतने मिनरल्स एंड कोल हैं कि उन स्टेट्स से दूसरे स्टेट्स में वो सप्लाई करते हैं, सरप्लस है, राइट। एंड आगे देखते हैं, there are some regions which have acute shortage of some vital resources. अब जैसे कि हमारी एनसीईआरटी की बुक में दिया गया है लद्दाख, लद्दाख में रिसोर्सेज की बहुत कमी है। आपको पता है लद्दाख में बहुत सर्दी पड़ती है, कोल्ड डिजर्ट है वो, बहुत सर्दी पड़ती है, तो नेचर को तो वहाँ कोल आ, दे देना चाहिए था क्योंकि वहाँ कोल की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, बट अफसोस वहाँ कोल <laughs> नहीं होता, नहीं पाया जाता। सर्दी में तो पानी भी जम जाता है, जिसको गर्म you know बर्फ़ को पिघला के पानी पीते हैं वो लोग, क्योंकि पानी तो जम जाता है, राइट। आइए अगला देखते हैं। अब फॉर एग्जाम्पल इस पॉइंट का एक्सप्लेनेशन एग्जाम्पल ये है, some regions can be considered self sufficient. देखते हैं for example the states of Jharkhand, इसे आप लोग याद कर लीजिए, एमसीक्यू में आता है, एमसीक्यू में आता है ये, एंड डायरेक्ट uh, भी आ सकता है, रीजनिंग और असर्शन है रीजनिंग में भी आ सकता है। Jharkhand, Chhattisgarh and Madhya Pradesh are rich in minerals and coal deposits. Basically <clears throat> Jharkhand, कौन कौन से स्टेट्स हमारे, झारखंड, झार झारखंड, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश में कोल प्लेंटी क्वांटिटी में अवेलेबल है। कोल के साथ साथ minerals, specially iron ores, iron ores abundance में अवेलेबल है इन थ्री स्टेट्स में। अदर पार्ट्स ऑफ कंट्री को, अदर स्टेट्स को यहाँ से आयरन ओर, क्योंकि आयरन ओर यहाँ से निकाला जाता है, सप्लाई किया जाता है। प्यूरिफाई करके करते होंगे या आयरन ओर सप्लाई करते होंगे। बेसिकली यहाँ अबंडेंस है आयरन ओर, किस उसको आ, किस फॉर्म में सप्लाई करते हैं, आ, आ, it is you know I think उसको आयरन ओर सप्लाई नहीं करते होंगे, because हाँ आयरन ओर सप्लाई नहीं करते होंगे, आ, उसको जो पूरी प्रोसेस है आयरन को, बेसिकली आयरन ओर को, आयरन ओर से आयरन निकालने की, उसको करके ही ट्रांसपोर्ट करते होंगे, अदरवाइज ट्रांसपोर्ट कॉस्ट बढ़ जाएगी। हम्म। अब देखिए दूसरी तरफ लिखा है ना यहाँ पे कि acute shortage of some vital, ये वाला तो हो गया इसका। हम्म, हम्म, हाँ, Arun Arunachal Pradesh has abundance of water resources but lacks in infrastructural development. आइए इसे समझते हैं, what do we mean by infrastructural development. देखिए लिंक करने की कोशिश कीजिए। राजस्थान में विंड और सोलर एनर्जी बहुत प्लेंटी है, अबंडेंस है, बट अरुणाचल प्रदेश वाटर लैक करता है, वाटर रिसोर्सेज कम है। बट अरुणाचल प्रदेश में क्या है, वाटर रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं। अरुणाचल प्रदेश में ढेर सारी रिवर्स हैं और एवरी ईयर फ्लड आता है। तो ये भी एक रीज़न है हमारे, हमारे, हमारे कंट्री का एक रीजन में अरुणाचल प्रदेश में बहुत ज़्यादा वाटर अवेलेबल है, दूसरे रीजन राजस्थान में एक्यूट शॉर्टेज हो जाती है, ड्यूरिंग समर तो सिचुएशन और ख़राब हो जाती है। इसलिए भी Resource Planning बहुत ज़रूरी है। जोड़ पा रहे हैं आप लोग दोनों पॉइंट्स को, राइट? अब समझते हैं इसको, पहले हम समझते हैं इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट। एक्चुअली जो अरुणाचल प्रदेश है वहाँ का जो टेरेन है वो बड़ा ही डिफिकल्ट टेरेन है, रिवर्स हैं, माउंटेन्स हैं, उसकी वजह से इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट मतलब होता है good roads, bridges, power supply, basically tra-, transport and communication. Signal की भी प्रॉब्लम आती होगी क्योंकि वहाँ पे, आ, टावर्स इतने ज़्यादा इंस-, इंस्टॉल नहीं हो सकते, मोबाइल टावर्स या टेलीकम्युनिकेशन टावर्स। तो डिफ़िकल्ट टेरेन की वजह से, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अरुणाचल प्रदेश में रोड्स नहीं है, बट जितनी रोड्स होने चाहिए या जिस क्वालिटी या क्वांटिटी में रोड्स होने चाहिए वहाँ पे वैसे न तो टेलीकम्युनिकेशन फैसिलिटी उतनी अच्छी है, न रेलवे फैसिलिटी, रेलवे की फैसिलिटी इतनी अच्छी है, न रोड्स इतने अच्छे हैं। क्यों? क्योंकि डिफ़िकल्ट टेरेन है, वहाँ बहुत ज़्यादा कॉस्ट आती है। हिली एरियाज़ में या फॉरेस्ट एरियाज़ में आ, ये जो पावर हो गया, टेलीकम्युनिकेशन हो गया, ये सब डेवलप करने में बहुत कॉस्ट आती है, राइट? तो हम आगे बढ़ते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। अब हम लोग अगली स्लाइड पे चलते हैं और देखते हैं क्या है। बाय द वे एक चीज़ आप लोगों से और शेयर करें before we go to next slide. Arunachal Pradesh एक बहुत ही ग्रीनरी वाला स्टेट है। अगर आप लोगों ने विजिट किया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको ये स्टेट कैसा लगा। बहुत ही ग्रीनरी भरा तो है ही है, बहुत ही, and people are really nice Arunachal Pradesh के लोग। हो सकता है कि लैंग्वेज बैरियर हो सकता है, but I have visited Arunachal Pradesh and I fell in love with this state. बहुत ही ब्यूटीफुल स्टेट है। यहाँ पे बहुत ही, uh, you know, everywhere we have you know greenery and trust me आने का मन नहीं करता। Pure air means everything is lovable about it.
तो now we'll study about it. The state of Rajasthan, जिसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा कि राजस्थान में विंड एनर्जी और सोलर एनर्जी अबंडेंस में है, बट वाटर रिसोर्सेज लैक करते हैं। तो वही चीज़ फिर से यहाँ पे है, well endowed with solar and wind energy, lacks in water resources. तो हम इसे पढ़ ही चुके हैं आगे। अगला पॉइंट जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है हम इसे देखेंगे, the cold desert of Ladakh is relatively, relatively, not completely, relatively isolated from the rest of the country, rest of the country, and मैं बोलूँ rest of the country and world, because वहाँ पे क्या प्रॉब्लम है, वहाँ पे लद्दाख में infrastructure, poor infrastructure. When I say poor infrastructure, इसका मतलब ये हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि roads are there but they are not as good and, uh, as it should be. But यहाँ पे लद्दाख में क्या है, वेरी रिच कल्चरल हेरिटेज है, people are really nice, they are very peace loving and very friendly people. You will fall in love with the people if you, uh, अगर आप, uh, लोगों में से किसी ने विजिट किया है तो आप लोगों ने महसूस किया होगा, बहुत ही प्यारा स्टेट है, रिच कल्चरल हेरिटेज है, but is deficient in water. पहले बात वाटर की कमी है, इंफ्रास्ट्रक्चर नॉट अरुणाचल प्रदेश की तरह ही यहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर भी, मीन्स एक बार फिर से रिपीट करते हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब क्या क्या होता है, roads, bridges, railway lines, <clears throat> airports. मैंने कह रहा हूँ कि यहाँ पे एयरपोर्ट और रेलवे वगैरह नहीं है, जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं है, या उतनी नहीं है जितनी कि प्लेन एरियाज में है, क्योंकि डिफिकल्ट टेरेन है, रेलवे, रेलवे लाइंस ले करने में, रोड्स कंस्ट्रक्ट करने में बहुत ज़्यादा कॉस्ट आती है। एंड सम वाइटल मिनरल्स। अब देखिए ना, लद्दाख क्या है, कोल्ड डेजर्ट है, यहाँ पे सर्दियों में ड्यूरिंग विंटर्स वाटर फ्रीज हो जाता है, जम जाता है। इन लोगों को को-, कोल की जो इंपॉर्टेंट नेचुरल रिसोर्स है, जो झारखंड मध्य प्रदेश में मिलता है, कितना ज़्यादा ज़रूरत पड़ती होगी, बट लद्दाख में बिल्कुल भी नहीं है, कोल होता ही नहीं है, राइट। तो लद्दाख एक बार, अ, क्विक, अ, क्विक रिकैप करते हैं, लद्दाख की क्या प्रॉब्लम है। लद्दाख में रिच कल्चरल हेरिटेज है, लोग वहाँ के बहुत फ्रेंडली हैं, पीस लविंग पीपल हैं, लेकिन वहाँ पे प्रॉब्लम क्या है, we don't, they, they means in Ladakh we lack water resources, we lack good infrastructure, and what do we lack, one more point is there.
One more point is there which is vital minerals. <clears throat> Next point देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, सो बेसिकली ये जितने भी पॉइंट्स हम लोगों ने पढ़े, हम लोगों ने राजस्थान का पढ़ा, सो क्विक रिकैप कर रहे हैं। राजस्थान में विंड और सोलर एनर्जी है, क्या लैक करता है? वाटर की कमी है। <clears throat> फिर हम लोगों ने देखा अरुणाचल प्रदेश में एबंडेंस वाटर है, फॉरेस्ट भी एबंडेंस है, लेकिन अरुणाचल प्रदेश में गुड इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, गुड रोड्स नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी एंड कम्युनिकेशन उतना अच्छा नहीं है। उसके बाद हम लोगों ने लद्दाख के बारे में पढ़ा, लद्दाख में रिच कल्चरल हेरिटेज है, लेकिन वहाँ पे क्या लैक करता है? गुड इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, वाइटल मिनरल्स नहीं है, वाटर रिसोर्सेज की कमी है, राइट। अब keeping all these points in mind, क्या हम लोगों को, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को, बेसिकली हम सबको क्या Resource Planning पे ध्यान नहीं देना चाहिए? क्योंकि रिसोर्सेज इतने अनइवन डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, कहीं पे कुछ है, कहीं पे कुछ है, कहीं पे तो कुछ भी नहीं है, यानी सारे के सारे रिसोर्सेज अदर स्टेट से, अदर रीजन से लाने हैं। तो इसलिए रिसोर्सेज का जो मैनेजमेंट किया जाना वो बहुत ही ज़रूरी है, ताकि हमारी कंट्री का हर स्टेट प्रॉस्पर कर सके, डेवलप हो सके एंड हर स्टेट के लोग happily good quality of life को मेंटेन रख पाएँ। तो इस पॉइंट्स को पढ़ के देखते हैं, इस पे भी एक क्वेश्चन बनेगा। This calls for balanced resource planning at the national level, state level, regional and local level. कहने का मतलब हमारी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, जो डिफरेंट स्टेट गवर्नमेंट्स हैं, जो लोकल बॉडीज़ हैं, अर्बन एंड रूरल, ग्राम सभा, ग्राम पंचायत एंड म्यूनिसिपल कॉरपोरेशंस, सबको Resource Planning पे ध्यान देना ही होगा। इस पे क्वेश्चन क्या बन सकता है? इस पे क्वेश्चन बन सकता है, why is balanced resource planning at national, state, regional and local level is, uh, important basically. Why is resource planning needed और important? इन चारों पांचों पॉइंट से ये बात प्रूव हो जाती है। एक बार क्विक रिकैप करें क्या, चलो एक बार देख लेते हैं। पहला, रिसोर्सेज अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं और इसी से सारे पॉइंट्स जुड़े हुए हैं। तीन चार चीजें ध्यान में रखनी है। अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, उसमें हम लोगों ने राजस्थान पढ़ा, हम लोगों ने झारखंड पढ़ा, हम लोगों ने मध्य प्रदेश पढ़ा, हम लोगों ने छत्तीसगढ़ पढ़ा। तो छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश एंड झारखंड सेल्फ सफिशिएंट हैं in terms of resources, right. Arunachal Pradesh water resource बहुत ज़्यादा है बट पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर है।
फिर हम लोगों ने देखा राजस्थान में क्या है, राजस्थान में wind and solar energy plenty में अवेलेबल है, बट वहाँ पे किस चीज़ की कमी है, वाटर रिसोर्सेज की कमी है। फिर हम लोगों ने देखा कि लद्दाख में रिच कल्चरल हेरिटेज है, बट किस चीज़ में डेफिशिएंट है वो, वाइटल मिनरल्स में, गुड इंफ्रास्ट्रक्चर में। इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज़रूरी होता है सस्टेन क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए, ग्रोथ ऑफ बिजनेस के लिए, पीपल की लाइफ को ईजी बनाने के लिए। और हमने देखा कि लद्दाख में तीन चीज़ों की, we lack three resources in Ladakh, water resource, good infrastructure and vital minerals. तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। एंड कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये लेक्चर या एक्सप्लेनेशन कैसा लगा। Thank you so much.